गांव जावली में लगातार चुनाव प्रचार चल रहा है। प्रधान पद के लिए तीन प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं। मैंने आपको एक खबर दिखाई पहले, जो समस्या गांव जावली की है वो है एक तालाब, तालाब की गंदगी आपको दिखाई। अब ये देखिए आप, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सबसे बड़ी जो समस्या गांव जावली की है, गांव के बाहर से निकलता हुआ ये नाला गंदगी से भरा हुआ है। नाले तालाब अक्सर इसलिए बनाए जाते थे कि जिससे कि नहरों का साफ पानी एक रास्ता बना ले और रास्ता बनाकर बाहर निकल जाए गांव के अगल बगल से। उस पानी में भैंस गायें भी नहा सकती थी, लेकिन ये जो नाला है ये पीछे बताया जाता है ट्रोनिका सिटी से कुछ बड़े बड़ी फैक्ट्रियां हैं, उनका केमिकल वाला जो गंदा पानी आता है वो नालों में आता है। एक स्थानीय है हमारे साथ हैं।
हाँ, पाइपलाइन के द्वारा इसमें डाल दिया गया।
अंकल जी, क्या क्या कहेंगे इस नाले के बारे में?
ये पाइपलाइन के द्वारा इस नहर में डाला, नहर में से फिर इस गंदे नाले में नदी में डालने के लिए छोड़ दिया गया है। इस पर कोई भी सुनवाई नहीं होती। हमारे मदन जैसे भैया विधायक हैं, वे चाहे तो एक पल भर में कुछ भी बदल सकते। एक हमारी ये समस्या बहुत ज़्यादा गंद इतनी उठती है इसमें से निकलने बलने वाले जन कितने गांवों का रास्ता है ये, इसमें से बहुत तगड़ी बुकंद उठती है। बुकंद के साथ साथ हमारे जावली गांव का जो एक तालाब है उसमें भी इतनी गंद है, दिखा देते हैं किसी और को और गंद उसमें है। बड़ा जोड़ बोलते हैं, बड़ा तालाब बोलते हैं।
जो बिल्कुल सेंटर में मैंने उसकी कवरेज की है अभी।
हाँ, ये बीच का सेंटर में है। इतनी गंद है, आप निकलते बढ़ते सही आदमी आप निकलना आसान नहीं समझेंगे। बहुत बुरी गंध उठती है, देखते ही घिन आने लगती है उसको। इतनी घिन आएगी कि कहते हैं लोग कैसे जी रहे हैं इसमें।
अच्छा अंकल जी, एक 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 बात है कि आ, सुनने में आता है कि इस नाले से ऐसे केमिकल वाला पानी भी अगल बगल के हेडपंपों में आ रहा है, जिससे लोग पीने पर उनकी किडनी की प्रॉब्लम हो रही है।
हाँ, ये पानी जब बहुत से बोर ऐसे हैं जो नीचे के नीचे, जैसे कि जींस की फैक्ट्री है, वो नीचे पानी वापसी के लिए बोर कर देते हैं, तो उसमें केमिकल जो नीचे का हमारा हेडपम्प का पानी है वो भी ख़राब होने लगता है। नीचे वापसी आप डालेंगे तो पानी तो नीचे ही जाएगा, सब में मिक्स होगा। नीचे जाने पे पानी हेडपम्प का ख़राब होना है।
तो सबसे बड़ी समस्या है, और सबसे बड़ी समस्या इस गांव की, इससे बड़ी बात यह है कि ये जावली गांव मदन भैया का गांव है। मदन भैया एक विधायक भी हैं, खेकड़ा से विधायक रहे हैं, लगातार बड़ा नाम है। राजनीति की बात की जाए तो राजनीति में बड़ा नाम है। स्थानीय लोगों का कहना है कि मदन भैया अगर चाहें तो जिस तरीके से फैक्ट्रियों का गंदा पानी इस नाले में आ रहा है वो एक मिनट में बंद हो जाए। तो अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि कब इस पर कार्रवाई होगी। प्रधानी चुनाव चल रहा है और विधायक भी हैं लोनी से, वो भी गुज्जर समाज से हैं।
नंद किशोर गुज्जर जी सत्ता में पार्टी में हैं और सत्ता में केंद्र में भी है, स्टेट में भी है, लेकिन इस तरीके की जन समस्याओं पर आखिर इन लोगों का ध्यान कब जाएगा? हम इस खबर को दिखा रहे हैं, ईश्वर करे हमारी इस खबर का कोई असर हो। और जिस तरीके से विधायक हैं नंदकिशोर जी, मदन भैया हैं, बड़े-बड़े राजनीतिक हैं, बड़े-बड़े नाम हैं, क्या अब वो इस खबर को देखने के बाद जनता की सुनवाई करेंगे? और पीछे से जिस तरीके से गंदगी भरा ये पानी नालों में आ रहा है, इस पर आखिर क्या वो कोई कार्रवाई करेंगे शासन से, प्रशासन से बातचीत करके, या फिर जो फैक्ट्रियों का पीछे से जिस तरीके से गंदगियाँ, फैक्ट्री गंदगी गंदगी भरा पानी इन नालों में छोड़ रही है, क्या उस पर कार्रवाई होगी?